आज बिस्किट बनाने जा रहे हैं चौकलिट फ्लेवर में बिस्किट कुकिस बिस्किट बनाने के लिए मैंने यहां एक अदर बाउल दिया है बाउल में हम दो कप मेदा डाल देंगे इसे चान देंगे मेदे को रेसिपी स्टार्ट करते हैं बिसमिल्लार राख्मान रहें यहां पे एक कप मेदा डाल दिया हमें 250 ग्रैम मेदा लिया है इसे एक साइट पे रख देते हैं यहां पे एक और बाउं ले दिया हमें 150 ग्रैम बटर यूज़ करोंगी मेदा बाउं में बटर आड़ कर देंगे बटर को अची तरा मिस्ट कर लेंगे रोम तंप्रेचर के बटर था हमारा 150 ग्रैम शुगर आड़ करतेंगे शुगर को थोड़ा सा पीच ली चाएगा वन टेबिल स्पून वानिला एसेंस यूज़ करेंगे मिक्स करेंगे शुगर और बटर वानिला एसेंस सब अची तरा मिक्स हो जाएं 1 टेबिल स्पून बेकिंग पाउडर नमग जालेंगे 1 फोर टी स्पून स्पैचुला को हटा देंगे हैंड विक्सर की मतर से अब जरा अच्छे तरीके से बटर और शुगर को विक्स करेंगे ताको ये वाइट और फ्लफ्य होजाएंग बटर शुगर और वैनिला एसेंस और नमक के बैटर को जो हमने अच्छी तरा मिक्स कर लिया इसके पाथ अ थोड़ा थोड़ा डालेंगे और मिक्स करेंगे से एक अच्छी सी डो फॉर्म में लेके आना है इसे मेदा तालने के बाद अच्छे तरीके से मिक्स के आए अब सारी डो को उठा कर आएंगे काउंटर फिली कराएंगे यहां पर थोड़ा और इसको एक जान करेंगे ताके जो अलग अलग होना है सब एक जगा एक सिमित हो जाएंगे डो को यग जान कर लिया है अब इसको दो पार्ट में डिवाइट कर देंगे एक पार्ट में डालेंगे हम कोका पाउडर अची तरह मिक्स करेंगे कोका पाॉडर अची तरह मेक्स जोंगे और ब्राउं डों की शकल अख्तियार कर लेंगे यहां पर एक तदर बटर पेपर लिया है इसके ओपर हम कोका पाउडर वाली डों रखते हैं आप मुए अबर यहां अबर अवस्तिजी अद्यार्ग अब इसका पेट पेपिर इसके ओप एके लेए अब इसे रोटी बेल दे मादे इसके साथ बेल दें कि यहां किसी जिप लॉक पैक में भी टाल के बही सकते हैं और बाद में साइटों से कट कर जाएं कि इतनी सी हमने इसकी थिकनेस रखनी है बहुत ज्यादा पतला भी नहीं बहुत ज्यादा बोटा भी नहीं इसे रब देंगे हम एक साइट पर तूसरी डोव को भी इसी तरह बेल देंगे इसी तरह इसको भी बेल देंगे कि अपर की बटर के बस हटा देंगे मैंने हाट शेप लिया है राउंड शेप लिया है इस शेपेस पे हम काट लेंगे कुकिस अब जो चोकलेट वाला इस्टार है उसके अंदर वे छोटा वैनिला वाला इस्टार लगा दूगी यह कितना अच्छा कुकिस बंगया हमारा यहां पर एक ट्रे ले लिए और विदाउट ओन बीग करेंगे कुकिस को बहुत ही अच्छे तरीके से बीग हो चाहे लिए बीग कर दखेंगे न है छे साथ बॉल्स अब यह रफली है ने लेट करेंगे से वैनिला फ्लेवर वाले हम लगा कि देखेंगे फ्लावर की शेप दे रहे हैं कितने अच्छा फ्लावर की शेप में आएंगे शिक्स आते हैं कि सैविन लगा कर देख लेते हैं तो चलिए यह भी बिस्किट तैयार हो गया है यहां पर यह दो बिस्किट निकल आए हैं चलिए मेरे प्याव यूवर्स हमने कुकीज बिस्किट बिल्कुर अच्छे तरीके से कुक कर लिया हैं अबने विदाउट ओन कुक किया हैं थर्टी फाइफ मिनिट्स पतीले में र कीजिए साफ सुतरे तरीके से कम पैसों में अच्छी चीज घर में बनाएए इंज्वाइए कीजिए अपने बच्चों के साथ अपने फैमली के साथ फ्रेंड्स के साथ इसी के साथ इजासे दें चाहते हूं लाफिस